नमस्काय, डीदी की रेसुई से आज की जो रेशिपी है वो है मोरिंगा या फिर सहजन उसके पते का कोफता तो आजिये चीकते हैं कैसे बनाना ऐसे शबसे पहले हमें मोरिंगा का जो बत्ता है वो लेना है और इसके पत्तो को ऐसे महीन बारीक-बारीक काटना है इससे पहरे हमें इसे धुर लेना है अच्छे से कि इसमें कोई भी कीड़े या फिर मिट्टी विगरा ना हो इसके बार फिर महीम काटने के बार इसमें हली आजवाइन और चिली पाउटर या फिर कुटी मीच इसमें डालनी है नमक जादाएंसार खेंग और बैसन आपको डालना है। इसके बार इतना की बैसन डालना है कि जिससे उसके छोटे-छोटे गोले बनाएजा सके अब भामएं अच्छेутьाने बालना है और हनका सी पानी डाले कर ऐसा त्यायर कि तैयार कर ना कि इसे कि चोटे चोटे मसलों भणाफ कर ऑफ दो से को यह चुटे समसलों कर आख अज कहरें इसकी इसे start ना एक कि नहीं वाला हूं क हम इसको अच्ना कष़ार waste की यह घब अब हम एक साइड इसके ब्रेवी के लिए प्याज बारीक बारीक कट कर लेंगे और टमाटर लेना है लेस्ट नेना है प्याज का और लेस्ट का एक साथ पेस्ट बनाया हुआ है इसके बाद हमें टमाटर को कट करना है और टमाटर को कट करने के बाद उसको भी उसकी प्योरी बनानी है उसको भी पीस लेना है अच्छे से और उसको पीस के फिर हम उसको भी अलग से रख लेंगे इसके बाद हमें कराही में तेल डालना है और जो हमने डो बना के रखा हुआ था मोरिंगा के पत्तों का उसको सॉफ्ट हो चुका है अब इसके छोटे-छोटे गोले बना के आपको जैसा सेफ पसंद हो वैसा आपको लेना है अगर आप चाहे तो गोल बना सकते हैं या फिर उसको हलका सा चप् इसको फ्राई करना है टिक्की के सेफ में और इसको आपको मीडियम आज पे ऐसे फ्राई करना है जब तक यह ब्राउन ना हो जाए और जैसा आप देख रहे हैं कि यहां पे फ्राई हो रहा है यह खाने में बहुत ही तेस्टी होते हैं तेस्टी के साथ यह बहुत ही हेल्द की बत्ते होते हैं और इंटाइबिटीज इसको होता है उसके लिए बहुत पायदा करता है तो इसको हमें इस तरह से प्राइब कर लेना है आप जहसे देख रहें कि ये हल्का सब लाउन हो चुका है और जैसे ये पक जाएगा हम इसको एक प्लेट में अलग से निकाल लेंगी इससे तरह अमें ये सारे जिटने भी हम लिए हुआ है वज़े चैना हमने दो बनाया हूँ इस själv ऐसे खाले करके सब्सक्च्री बाहें कर देना है इस के दोसरे साथ हमें इसको फ्राई करना है और फ्राई करके हम इसको निकाल लेंके तो बहुत चाहता है इसको तलनी के जलूर उतली है क्योंकि हमने इसको ग्रयवी बनाना है तो हमने इसको निकाल लिया थे प्राइकड़ी के पार अब सबसे पहले जीरा डाला है छो तरखा लगाए हुआ है य से डाल के और इसके बार प्याज, नेद्यू इसको हरगा गुलाबी होने तक हम इसको भूनेंगी और अच्छे से बुन देनी के बाद हम इसमें जो अलग और भी इंवेडियंस हैं वो बिलाएंगे जैस से देख रहे हैं हाट गुलाबी हो चुका है तेल की छोड़ डिनप आप है तो हम इसमें जो पुटी मेच है अजली है और मसाला आप सब्जी मसाला भी लोए पर था इसको फ्राइः करना है आप डरूतने के आप फ्राय जब टेल चोड़ने लगी उसके बाद हमें इसमें टमाटर डलना है और इन सब ко अच्छे से फिर से पुनना है धीमी और या फिर मेडियम आच पी isch पकाना है और जब यह तेल चोड़ते जब इसमें से तब फिर हमें पानी डालना है और देखिए इसका बहुत खुबसूरत सा कलर आया है, मिल्कुल रेडिस सा, और ये इसमें आप अपकी जो पी शानुसार पानी इसमें डाल सकते हैं गलेवी का, अगर आपको राइस के साथ काना है तो थोड़ा सा इसमें जो पानी है वो ज्यादा दालेगा, और अगर आप ये पराटी के साथ बनाना चाते हैं तो इसमें तोड़ा कम गलेवी डालें के, जैसे इसमें उबाल आ जाया है, कब वाय लोग जायगा ये तो इसमें आमें जो हमने बना के रखके हुए है थी, कौफते, स्याज़त के बट्ती का, वो सारा इसमें हमें डाल देना है, और इ अचि पख चुका है अब हम इससे आच्छे हम थाता देंगे जब ये बसक बकग जाएका उतक है। जैसा यह देखने में लग रहा है बहुत ही खुबसूरत सा रेसिपी जैसा ही यह खाने में है और हल्दी भी होता है आप इसे ट्राइब आप